अलो दोस्तो, इस प्रकार की टैल्स आगर आपकी टैर्स में है और पानी गिरता है, तो बहुत ही डेंजर है, सबसे पहले ए टैल्स चेंज करवा लो तो दोस्तो जो टैल्स मैंने दिखाई वो लगी हो अगर पानी नहीं गिनता है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन पानी गिनना शुरू हो गया तो लेट नहीं होना है सबसे पहले टैल्स बढ़ल देनी है वरना ऐसी हालत हो जाएगी आप देख सकते हो यह पूरा स्ट्लेब ख पानी लेकेज होने की वज़़ से लोहे को जंग लग जाता है और लोहे को जंग लग जाए तो बाज में कुछ नहीं कर सकते है तो यह पूरा स्लेब खतम हो गया था फिर भी हमने इसमें एक एकस्पारिमेंट किया और टैल्स से चेंज कर दी और टैल्स चेंज करके इसका वाटरप्रूफिंग मैंने कर दिया और पानी बिल्कुल ही नहीं किरा है तो मेरे टैल्स पिटिंग के बहुत सारे वीडियो है जो मेरा सभी में तरीका एक ही है वाटरप्रूफिंग से पानी बंद करने का तो डिस्क्रिक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा आप मेरे वो वीडियो देख लेना तो आपको पूरे मेर्थर पता चल जाएगा वो बहुत लंबे वीडियो होते है यहाँ पर में सिर्फ आपको मैंने कैसे बंद किया कैसी कंडिसन थी वही दिखा रहा हूँ आप देख सकते हो कितनी खराब हालत में यह स्लेब है फिर भी इसका पानी म वज़े से इसलेब इतना खराब हो गया था कि पहले तो मैंने सुचा इसका पानी बंद होगा कि नहीं मैं क्या करूँ कैसे बंद करूँ फिर भी मेरे को मालुम धाक मुझे क्या करना है तो मैंने इसका पानी बहुत ही आसानी से बंद कर दिया तो मैं आपको वही वीडियो अभी दिखाने वाला हूँ और अगर आपको देखना है कि किस प्रकार से हमने काम किया तो उसके लिंक आपको मेरे वीडियो में मिल जाएगा मेरे 10 से 12 वीडियो है रॉब टाइल स्पिटिंग पे तो आप देख सकते हो यह स्टलेब पुरा नीचे तक आरपार क्रेक थी तो इसमें पानी कितना गिरता होगा आप भी सोच सकते हो फिर भी इसमें भी हमने पानी गिरना बंद कर दिया है करना कुछ नहीं है इसमें एक तरब से सफा कर लेना है जहां जहां पर एक क्रेक है और वहां पर केमिकल लगा के केमिकल वाला रेड ही डालना है यानि कि सिमेट मिला के पानी डालना है उतना पानी डालना है जब तक एक करेक बना जाए वो बनने के बाद उसी दिन जब टाइस लगा उसी दिन दुबारा इसमें वो केमिकल डालना होता है और वो chemical डालने के बाद उपर तुरंती रिती वाला मसाला डालना ज़ल रही है क्योंकि अकेला chemical वाला पानी डालते हो तो वो दुसरे दिन फट जाता है रहता नहीं है उसमें भी क्रेक हो जाती है तो बैतर है आप इस प्रकार से अच्छे से chemical अगले दिन एक बार डाल लो जितना अंदर जाता है उतना जाने दो एक दिन पहले तो हमने एक दिन पहले इस प्रकार से उसमें chemical पूरा भर दिया था दुसरे दिन दुबारा chemical लगाना होता है और उस जगह पे दुबारा chemical लगाने के बाद इस प्रकार से उपर तुरंती मसाला डाल देना है तो यह हमने इस प्रकार से यह टेरेस का काम किया था काम तो मैं आपको नहीं दिखा सका क्योंकि मैंने वीडियो नहीं उता रहा है क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं था वीडियो सुट करने का पहले मैंने यही बाते जो बता नहीं होती है वो आगे मेरे वीडियो बनाए हुए है जिसका लिंक आपको डिस्किस्टिन में दे दूँगा एक नया प्रोड़क आया है जो हमने यहाँ पर इस्तमाल किया है यह जोइंट में डाल सकते हो जो हम बाद में इसके जोइंट फिलिंग कते है उसके अंदर एक केमिकल डालना होता है तो यह केमिकल डालने की वज़े से आपको बिल्कुल एपोक्सी जितना रिजल्ट मिलता है और बड़िया रिजल्ट मिलता है जोइंट में वटर प्रूफिक में भी बहुत ही बेश्ट है यह केमिकल तो हमने इस टेरेस में यह केमिकल का भी इस्तमाल किया है तो इसका जोइंट कैसे पूते है इस पर भी मेरे वीडियो है दोस्तों इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिशन में मिल जाएगा जोइंट पूने के भी हमारे एकी तरीका है और वो तरीका भी आपको मेरे वीडियो में ही मिल जाएगा डिस्क्रिशन में मेरे 10 से 12 पहले लंबे लंबे वीडियो बनाए हुए है तो यहाँ पर काम की बात करूँगा उससे ज्यादा बात नहीं करना है आपको वो वीडियो देखना है तो डिस्क्रिक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा तो डिस्क्रिक्शन में से आप वो वीडियो देख सकते हैं पीछे मैंने लिखा भी होगा कि यह जॉइंट का है यह ट आप देख सकते हो कहीं पर भी एक बुन पानी नहीं गिराए अगले साल अगर एक बाल्ती डालो तो भी नीचे पानी आता था इस साल बारिस हो जाने के बाद भी यहां पर पानी नहीं गिराए तो इतना अच्छा काम करना है तो description में link मिल जाएगा वहां से वीडियो देखो और मेरे वीडियो में जो काम हम जिस प्रकार से कते हैं वो फॉलो करो, ठेक्स पर वाचिंग माइ वीडियो, एन आपको वीडियो अच्छा लगा है दोस्तो, तो प्लीज सब्सक्राइब करो, और लाइक तो बनता ही है, तो यह काम हो जाने के बाद, जोइंट फिलिंग हो जाने के बाद, मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूँ, थोड़ा टेरेस गंदा हो गया है, मिट्टी की वज़े से, प्लीज सब्सक्राइब कर दो जाने के बाद,